आज के दिन हम देख सकते हैं कि लूना और luna classic बहुत अच्छा हमें प्रॉफिट दे रहे हैं, लेकिन आपको अगर नहीं पता है तो लगभग डेढ़ साल हो चुका है जब ये लूना एक सौ एक सौ दस डॉलर के आसपास था और एकदम से नीचे गिरा और बहुत लोगों के साथ ना इंसाफ़ी हुई उस दिन। ना इंसाफ़ी दो तरीके से हुई, क्योंकि बहुत लोगों ने शायद सौ डॉलर का लिया होगा या एक सौ दस डॉलर का लिया होगा, या फिर उनके कई सारे कॉइन जो उन्होंने बाय किए थे वो कॉइन वापस ही नहीं मिले। जहाँ दोस्तों मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ, ऐसा ही हुआ था WazirX exchange के ऊपर, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बोला था कि उसमें हम डिस्कस नहीं कर पाएंगे, बल्कि हम थोड़ा और डिटेल में जाने वाले नेक्स्ट वीडियो में। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि क्या क्या बीता था उस दिन और जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है सभी WazirX users का जिन्होंने लूना लिया हुआ था। यहाँ से शुरुआत करते हैं कि एक कमेंट आप देख सकते हैं, किसी ने लिखा है कि you have updated notification message round nine twenty A M and Luna got delisted at nine thirty A M. यानी कि सिर्फ दस मिनट के अंदर अंदर क्या हुआ कि इनका नोटिफिकेशन आया और लूना को डी लिस्ट कर दिया गया। यहाँ पे दो तरह के नुकसान हुए। सबसे पहला नुकसान क्या हुआ कि लूना को एकदम से डी लिस्ट कर दिया गया। बहुत लोगों के पास, बहुत ट्रेडर्स के पास जो लूना पड़ा था वो कहीं पे भी नहीं ले जा सके, किसी और एक्सचेंज के ऊपर नहीं ले जा पाए, जिसकी वजह से एक तो सबसे पहला लॉस तो ये हो गया, यानी कि लूना वो अपना बचा ही नहीं पाए, यानी कि वैल्यू तो नीचे गिरी ही गिरी है। लेकिन आज फॉर एग्जांपल बी टी सी अगर हज़ार डॉलर का रह जाता है, लेकिन आप उस बी टी सी को हज़ार डॉलर में सेल नहीं करोगे, आप उसको उसी तरीके से रखोगे, सेव करके रखोगे, कहीं पे भी किसी और एक्सचेंज के ऊपर या अपने किसी वॉलेट में रखोगे, ताकि आने वाले समय में उसकी अगर वैल्यू बढ़ती है तो आप उसमें एक अच्छा या तो प्रॉफिट अर्न कर पाएँ या फिर कम से कम अपनी जितनी इन्वेस्टमेंट थी उतनी निकाल पाएँ। तो ऐसा ही आज हम luna classic में और लूना में देख पा रहे हैं कि ये सब हुआ था। अब यहाँ पे एक चीज़ देखोगे कि बहुत सारी सेंट्रल एक्सचेंजेस हैं जिनके ऊपर luna classic और लूना अभी भी है। इंडियन एक्सचेंजेस की बात करूं तो इसमें कॉइन डी सी एक्स भी है, जेटस एक्सचेंज भी है और भी काफ़ी सारे इंडियन एक्सचेंजेस हैं जिनके ऊपर अभी भी एल U N C और लूना कॉइन है। ये कैसे हैं और WazirX के ऊपर क्यों नहीं है, इससे और भी हमारा लॉस कैसे हो गया। तो यहाँ पे तीसरा पॉइंट जो मैं और डिस्कस करने वाला इस वीडियो में वो ये है कि सभी को एयर ड्रॉप मिला था, लेकिन यहाँ पे WazirX ने गलत ये किया कि इसको डीलिस्ट कर दिया। डीलिस्ट करने के बाद रीलिस्ट तो क्या करना था, रीलिस्ट नहीं किया और जिन लोगों का एयर ड्रॉप बनता था एयर ड्रॉप भी नहीं मिला, यानी कि टोटल वैल्यू बिल्कुल खत्म होगी। तो आपका आज के दिन जो लॉस है वो हज़ारों डॉलर्स में है। तो ये मैं आपको थोड़ा और डिटेल में बताने वाला हूँ। वीडियो का भी लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। बाकी अपडेट्स मैं टेलीग्राम के ऊपर डालता रहता हूँ, Wolf Trade ऑफिशियल आप सर्च कर सकते हैं या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे अभी मैं रेगुलर बेसिस पर एयर ड्रॉप्स डाल रहा हूँ। एयर ड्रॉप्स के जो स्टेप्स हैं, टास्क हैं, वो भी आपने कंप्लीट कैसे करने हैं, हर एक चीज़ की डिटेल डाल रहा हूँ। तो एक मैंने मैसेज डाला था लास्ट टाइम कि who all are active here, please reply to this message. तो आपने हमारे Telegram Channel के ऊपर जाना है, इसको रिप्लाई करना है। जो जो भी लोग एक्टिव होंगे मैं उनके साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आऊँगा। आपने कैसे पार्टिसिपेट करना है, एयर ड्रॉप्स कैसे मिलेंगे और गिव अवेज कैसे मिलेंगे, ये मैं आपको सब कुछ आसानी से बताने वाला हूँ ताकि आप भी इसमें विन कर पाएँ। क्योंकि अभी मार्केट क्या है थोड़ी बुलिश हो रही है। आप देख सकते हैं fear and greed index seventy four के आसपास चल रहा है। बी टी सी आप देख सकते हैं लगभग चालीस हज़ार डॉलर के आसपास ऑलरेडी पहुंच चुका है, यानी कि जो पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास बहुत ही मुश्किल से टिका हुआ था, अभी ये चालीस हज़ार डॉलर तक पहुंच चुका है और इसकी जो डोमिनेंस है फिफ्टी टू परसेंट तक पहुंच चुकी है। इसी के साथ साथ जितने भी alt coins है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल ethereum इक्कीस सौ डॉलर के आसपास चल रहे हैं और bnb चाहे इसके ऊपर अभी लॉ सूट क्यों नहीं चल रहा binance के ऊपर, फिर भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। solana जैसे कॉइन्स अभी इनमें हमें बहुत बड़ी पोटेंशियल दिख रही है, इसमें बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा जो हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे। लेकिन आज का जो मुद्दा है ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है। तो मैं जो कहना चाह रहा हूँ आप इस कमेंट में भी रीड कर सकते हैं, please allow Luna withdrawal so that we can receive Luna V two airdrop. यानी कि यहाँ क्या होना था, अगर लूना WazirX के ऊपर रहता तो वहाँ पे एयर ड्रॉप मिलना था जिन्होंने लूना लिया हुआ था या फिर जिनके पास लूना था पहले, या फिर लूना अगर हमें विड्रॉ करने देते, हम किसी और एक्सचेंज के ऊपर लेकर जाते, तो एक टाइम था, उस टाइम के अंदर अगर किसी और एक्सचेंजेस के ऊपर हमारे लूना पड़े होते तो हमें उस पर्टिकुलर एक्सचेंज के ऊपर लूना we to या फिर लूना जो एक्चुअल लूना है अभी टेरा लूना, उसका हमें एयर ड्रॉप मिलना था, तो वो एयर ड्रॉप हमें नहीं मिला। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है, यानी कि सडनली इसको डी लिस्ट कर दिया गया। तो बहुत लोग जो अभी विड्रॉ नहीं कर पाए, जिनके फंड्स WazirX के ऊपर ही पड़े थे, सडनली नोटिस आया, एकदम से डी लिस्ट कर दिया गया, तो उनको मौका ही नहीं मिला कि वो कब अपना लूना वहाँ से निकालते, रीलिस्टिंग का फ़ायदा, एयर ड्रॉप का फ़ायदा कब लेते। तो जो हंड्रेड डॉलर एक सौ बीस डॉलर वाला जो लूना था वो नहीं मिल पाया किसी को भी, और आज तक भी लूना को दोबारा लिस्ट नहीं किया गया। आप अगर आप जाते हो WazirX exchange के ऊपर एल यू एन डालते हो तो एल यू एन ना तो सी है, यानी कि ना तो luna classic है, ना ही एक्चुअल लूना है, ना ही यू एस टी सी है, तो यानी कि इनके इकोसिस्टम का कोई भी कॉइन इसके ऊपर नहीं बचा है। लेकिन आज के समय में हमारे पास अगर एयर ड्रॉप होता या हमारे पास वो कॉइन्स पड़े होते तो शायद हमारे पास एक कॉइन्स होते कम से कम जो कि आने वाले समय में अच्छा प्रॉफिट दे पाते। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है अनफेयर विद your subscribers, यानी कि आपने एकदम से नोटिस दिया, एकदम से जो ट्रेडिंग थी उसको रोक दिया, एकदम से डीलिस्ट कर दिया, नेट बैंकिंग इनेबल नहीं है, बहुत लोग ना तो बाय कर पाए, ना निकाल पाए, ना सेल कर पाए, कुछ भी नहीं हो पाया। ये सारे के सारे डिसीजन सडनली लिए गए। आप यहाँ देख सकते हैं। फिर उसके बाद क्या नोटिस आए थे कि लूना जो पुराना था उसके binance ट्रांसफर सस्पेंड कर दिए गए थे। धीरे धीरे क्या है कि जो लूना था उसको एल यू एन सी में कन्वर्ट तो कर दिया गया था, इन्होंने विड्रॉल्स का बोला कि इनेबल किए गए, लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ बोली गई कि इसका जो टेरा टू पॉइंट ओ टोकन है इसका एयर ड्रॉप मिलेगा, लेकिन ये हमें एयर ड्रॉप नहीं मिला। यहाँ पे इन्होंने ये भी लिखा we are currently evaluating the technical feasibility of Terra two point O token. तो यहाँ पे एयर ड्रॉप नहीं मिला, ये सबसे बड़ा लॉस हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं किन किन चीज़ों का नाम ले रहा हूँ। एक तो वैसी कॉइन की वैल्यू नीचे गिर रही थी, कॉइन बिल्कुल वैसे ही ख़त्म हो रहा था। उसके बाद हमें कॉइन्स भी नहीं मिले, कॉइन्स को सीधा डीलिस्ट कर दिया गया, हम विड्रॉ भी नहीं कर पाए, उसके बदले में जो एयर ड्रॉप मिलना था एयर ड्रॉप भी नहीं मिला। एंड सेकंड थिंग, अगर यहाँ पे बात करें, वैसे जब लूना टू पॉइंट ओ या फिर जो नया लूना था उसको जब भी लिस्ट किया गया था बाकी एक्सचेंजेस के ऊपर, तो उसका भी कोई बहुत बड़ा फ़ायदा नहीं हुआ था, यानी कि उसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन फिर भी किसी न किसी तरीके से ये बारह अठारह डॉलर तक पहुंच गया था लूना।
और एक और चीज़ ये थी कि ऐसा है कि सारे कॉइन्स एकदम नहीं मिले थे। ये जो एयर ड्रॉप था ये प्रोपोर्शनली मिलना था, इसकी धीरे धीरे वेस्टिंग होनी थी। जिनके पास दस हज़ार से ज़्यादा लूना थे उनको पहले थोड़े से मिले, फिर एक साल का क्लिफ डाला गया, यानी कि एक साल तक गैप डाल के बाकी का जो बचा उसको थोड़ा थोड़ा करके पाँच सालों में बांटना चाहते थे, जो कि ऑलरेडी चल रहा है। और ये इसलिए किया गया ताकि अगर किसी के पास लूना है भी या किसको एयर ड्रॉप मिल भी जाते तो वो ऐसा ना करे कि वो एक डॉलर में आ रहा है तो एक डॉलर में ही सेल कर रहे हैं, या फिर प्राइस बढ़ रहा है तो प्राइस बढ़ता हुआ देख के वो सारा लूना सेल कर दें। इससे क्या है कि लूना की जो होल्डिंग्स हैं वो बढ़ाई जा रही थी कि किसी ना किसी तरीके से सम how any how कि लूना के होल्डर्स भी बने रहें। तो इसलिए उन्होंने सिर्फ तीस परसेंट ही स्टार्टिंग में दिया और उसके बाद सत्तर परसेंट बोला कि ये डिस्ट्रीब्यूट बाद में करने वाले हैं। तो ये कई सारे प्लान्स ऐसे बने थे, जैसे कि जो सत्तर परसेंट यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करने थे दस हज़ार ऊपर वालों को, वो दो साल में डिस्ट्रीब्यूट करने थे, और जिनके पास मिलियन से भी ज़्यादा टोकन थे उनको क्या है कि आने वाले चार सालों में डिस्ट्रीब्यूट करने थे। तो लूना ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी थी कि सम how कुछ ना कुछ बने, लेकिन ये एक्सचेंज के साथ थोड़ा गलत हुआ है। बाकी सारी एक्सचेंजेस ने एयर ड्रॉप भी दी है, लूना वैसे उसी उसी तरीके से रखा हुआ है, लेकिन सिर्फ एक WazirX ऐसी एक्सचेंज थी जिसके ऊपर लूना हमें नहीं मिला, एयर ड्रॉप नहीं मिला। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप देख सकते हैं कि OKX exchange अभी आप देख सकते हो इसकी न्यूज़ बहुत ज़्यादा फैल रही है कि इंडिया में ये वेब थ्री की प्रेजेंस को बढ़ाना चाहते हैं। तो ऐसी काफ़ी सारी बाहर की एक्सचेंजेस आ रही हैं, binance भी बहुत अच्छा कॉपरेट कर रहे हैं, ना कि सिर्फ गवर्नमेंट के साथ बल्कि जो यूज़र्स हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं cryptocurrencies के, उनके साथ भी अच्छा डील कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक्सचेंजेस सर्वाइव कर पा रही हैं इंडिया में। लेकिन अगर यूज़र्स का खास ध्यान नहीं रखा जाएगा तो डेफिनेटली कोई भी एक्सचेंज अगर इंडिया में आती है तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएगी, चाहे वो इंडियन एक्सचेंज ही क्यों ना हो। तो आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ इतना ही बताना चाहता था कि लूना का एयर ड्रॉप हमें नहीं मिला था, जिसकी वजह से बहुत लोगों का नुकसान हुआ है। और ये मैं आपको एक लिंक दूंगा, ये लिंक के ऊपर क्लिक करके आप सभी के कमेंट्स चेक कर सकते हैं। कमेंट्स के साथ साथ अगर आप भी कमेंट करना चाहते हो तो आप भी कर सकते हैं, ताकि लूना को वापस एक्सचेंज के ऊपर लाया जाए, क्योंकि हो सकता है अगर एक्सचेंज के ऊपर लूना आता है तो शायद जिनका एयर ड्रॉप बचा था, जिनको नहीं मिला था एयर ड्रॉप, उनको एयर ड्रॉप भी मिल जाएगा। एंड हाँ, अगर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर दे दूंगा, Wolf Trade ऑफिशियल हमेशा ज्वाइन करके रखना। कुछ भी नया आता है, कुछ भी एयर ड्रॉप आता है, मैं कुछ भी गिव अवे करता हूँ वो इसी के ऊपर डालता हूँ। उम्मीद है आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कर दें और इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा पहुँचते रहें। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।